तो इसलिए बता दे रहा हूं। देखिए जितने लोग आ, बुक खरीदेंगे अगर, तो एशियन की अगर खरीद रहे हैं या सार्थक की खरीद रहे हैं, कोई भी बुक खरीदिए उसमें आगे सिलेबस दिया होता है। ध्यान से सुन लीजिए मेरी बात, पहला ये क्लास है इसीलिए बता रहा हूं। सिलेबस आप उठाइएगा, पहला चैप्टर पे, पहले दो दूसरे पेज पे सिलेबस होगा, उसमें repair and maintenance of building ये आपको ध्यान रखना है। और पहला चैप्टर है नीड फॉर मेंटेनेंस, ठीक है, यही बुक लेनी है आपको। और ये एशियन वाले में आरती चौरसिया ने इसको लिख रखा है, ठीक है। अब ये बुक का कोई एडवर्टाइज नहीं कर रहा हूं, ये आपको जानकारी के लिए बता रहा हूं क्योंकि ये बुक अच्छी है, ये साल्ट में इन्होंने लिखा है और फालतू चीजें नहीं लिख रखी हैं, इसलिए बता रहा हूं। अब आपको अगर डाउट है तो आप बीटीयूपी वेबसाइट पे जाइएगा, वहां से सिलेबस पे जाइएगा और वहां से आप जब सिलेबस डाउनलोड करेंगे तो आपको यहां पर दिखेगा syllabus repair and maintenance of building, और इसी के अकॉर्डिंग आपको पढ़ाई करनी है। कोई भी राइटर की आप बुक लिए हो, आपको chapter first need for maintenance पढ़ना है, दूसरा chapter agencies causing deterioration sources और काजेज इफेक्ट पढ़ना है, तीसरा chapter investigation and diagnosis of defect पढ़ना है, चौथा chapter defect and their root causes पढ़ना है, पांचवा material for repair maintenance and protection पढ़ना है, छठवां remedial measure for for building defects पढ़ना है। ये टोटल छह चैप्टर इसमें पढ़ने हैं और इस उसके बाद अब हम लोग आगे शुरुआत करते हैं, ठीक है। अगर कोई गलती से मैकेनिकल ब्रांच किसी का लिया हो उससे नहीं मतलब है, आप बिल्डिंग वाला आपको पढ़ना है। चलिए, और ये पीडीएफ चैप्टर नंबर एक से छह तक पीडीएफ वो एप्लीकेशन में अपलोड मैं कर रखा हूं, यही वाली पीडीएफ, वहां से जाइए, ये पीडीएफ डाउनलोड करिएगा, इसको प्रिंट करा लीजिएगा। ये बुक ही नहीं है, एक तरह का नोट्स है, क्योंकि मैं इसमें बहुत सारी चीजें डिलीट कर दिया हूं। जैसे देखिए यहाँ जगह जगह पर मैं डिलीट कर दिया हूं, एडिट कर दिया हूं, तो ये पूरी खा बुक नहीं है, उसमें से एडिट कर करके जो मोस्ट चीजें हैं, जो आपके लायक चीजें हैं, बस वही इस पीडीएफ में अवेलेबल है, इसलिए इसको प्रिंट करा लीजिएगा और इसी से पढ़िएगा, किताब खरीदने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर खरीद भी रहे हैं तो टिक मार्क कर लीजिएगा। चलिए आइए शुरुआत करते हैं। पहला चैप्टर है नीड फॉर मेंटेनेंस। इसमें पहला टॉपिक है भवन अनुरक्षण के सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ बिल्डिंग मेंटेनेंस। जो जो टॉपिक पढ़ाएं वो टॉपिक को आप क्लियर करते चलें और समझते चलें, एकदम कोरिलेट बिल्डिंग से रिलेटेड है। जो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन आप पढ़ते हैं, जब आप पहले बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन पढ़ते थे थर्ड सेमेस्टर में, तो वहां पर मेंटेनेंस भी पढ़ाया जाता था जब ईयरली चलता था। जब आप ईयरली पढ़ते थे ना, जब हम लोग पढ़े थे ईयरली, तो वहां पर मेंटेनेंस पढ़ाया जाता था। अब ईयरली नहीं चल रहा, सेमेस्टर चल रहा है, तो उसको अलग कर दिया गया, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन अलग कर दिया गया, मेंटेनेंस अलग कर दिया गया। नहीं, लोग पहले क्या पढ़ते थे, building construction and maintenance subject पढ़ते थे। आप केवल पढ़ रहे हैं बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन, मेंटेनेंस यहां पे पढ़ना है, ठीक है। चलिए अब शुरुआत करते हैं आगे यहां पर, ठीक।
ठीक, हाँ, नहीं नाम भले डाल दिए हैं उनसे बोलिए ले लीजिए, या किसी मैकेनिकल ब्रांच को दे दीजिए, बोलिए आप ले लो भैया, हमको पैसा दे दो सौ डेढ़ सौ रुपए जो भी है, हाँ काम अपना हो जाए बस, दूसरे से क्या लेना देना। भवन अनुरक्षण के सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ बिल्डिंग मेंटेनेंस, अनुरक्षण, आखिर मेंटेनेंस है क्या, अनुरक्षण है क्या, इसको समझिए। मेंटेनेंस क्या चीज होती है? मेंटेनेंस का मतलब है कि हमको मेंटेन करना होता है। जैसे हम मोबाइल लेकर आए और अगर कुछ उसमें डिफेक्ट आ रहा है, टेम्पर टूट गया है, ठीक है, उसका कवर टूट फट गया है, तो हम उसको सही तरीके से नया लगाकर उसको फिर से मेंटेन कर दें और सही तरीके से फिर यूज करने लगे। यानी कि हम लोग कह सकते हैं कि ऐसा कोई आइटम है, ऐसा कोई आइटम हो जिसको हम लोग क्या करें, स्वीकार स्थिति में रखने के लिए, ताकि उसको एक्सेप्ट कर रखें, उस स्थिति में रखने के लिए हम लोग क्या करें कि उसको, उसके लिए कुछ न कुछ उपाय करें ताकि वह इस रखने की स्थिति में बना रहे। जैसे हमारे पास कोई लैपटॉप है, एग्जाम्पल ले रहे हैं, अब लैपटॉप अगर रखने की स्थिति में होगा तभी ना हम रखेंगे, पता चला कि उसमें सही काम ही नहीं कर रहा है तो क्या होगा, फिर रखने की स्थिति में नहीं है। यानी एक्सेप्टेबल कंडीशन में होनी चाहिए, और एक्सेप्टेबल कंडीशन लाने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, हमें उसको मेंटेन करना पड़ेगा, और मेंटेन करने के लिए हमें कुछ ना कुछ उसमें नई चीजें डालनी पड़ेंगी, ठीक है, जहां पर जरूरत होगा, ठीक है, तो उसको हम लोग अनुरक्षण यानी मेंटेनेंस कहते हैं। तो मेंटेनेंस अनुरक्षण की परिभाषा के अनुसार बात करें, किसी आइटम को एक्सेप्टेबल कंडीशन यानी स्वीकार स्थिति में रखने के हेतु या फिर रिस्टोर करने हेतु किए गए उपायों को संयुक्त रूप से मेंटेनेंस या अनुरक्षण कह कहते हैं, ठीक है। तो मेंटेनेंस या अनुरक्षण किसको कहते हैं? जब भी एक्सेप्टेबल कंडीशन में अगर उसको रखना हो तो ऐसे हम क्या उपाय करें जिसकी वजह से क्या हो कि वह हम उसको रख सकें, उसी को हम लोग मेंटेनेंस कहते हैं, अनुरक्षण कहते हैं। क्लियर हुआ या नहीं क्लियर हुआ? क्लियर हुआ बताइए फटाफट, एकदम समझते चलिए। किसी को कोई डाउट है तो हैंड रेज कर सकते हैं, बट चीजों को पहले समझ लीजिए, क्या पता आगे की चीजें हम एकदम क्लियर कर दें। तो मेंटेनेंस हम कह सकते हैं कि किसी आइटम को एक्सेप्टेबल कंडीशन यानी रखने की स्थिति में लाने के लिए, ठीक है, किए गए जो उपाय हैं उसको संयुक्त रूप से हम लोग क्या कहते हैं, मेंटेनेंस कहते हैं। कोई बिल्डिंग है, अब बिल्डिंग पढ़ रहे हो तो बिल्डिंग की बात करो, बिल्डिंग कब आप बिल्डिंग को रखोगे भाई, बिल्डिंग कब यूज कर रहे हो आप, एक्सेप्टेबल कंडीशन कब है, जब बिल्डिंग एकदम प्रॉपर वे में काम कर रहा हो, यानी कि अच्छा उसका दरवाजा खिड़की हो, शीशा वगैरह न टूटा हो, इस तरह की चीजें, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, इसमें आवासीय एवं सार्वजनिक व औद्योगिक या किसी भी प्रकार के भवन को लंबी अवधि तक अच्छी कार्यकारी स्थिति बनाए रखने के लिए समय-समय पर भवन की देखभाल व मरम्मत की आवश्यकता पड़ती है। यह कार्य भवन अनुरक्षण बिल्डिंग मेंटेनेंस के अंतर्गत आता है।
अभी तक जो आपने मेंटेनेंस का डेफिनेशन पढ़ा है, वो मेंटेनेंस का डेफिनेशन आप किसी भी क्षेत्र के लिए कर सकते हो, यानी आप मोबाइल के लिए भी कर सकते हो, लैपटॉप के लिए भी कर सकते हो, कोई भी चीज है, कहीं भी, भी मेंटेनेंस की बात आती है, किसी भी मटेरियल की, किसी भी आ, कह सकते हो कि मान मान के चलिए कोई भी आपकी बॉडी हो गई तो किसी के मेंटेनेंस की बात हो रही हो तो आप एक्सेप्टेबल कंडीशन रखने के लिए जो उपाय आप करते हैं वही मेंटेनेंस कहलाता है। ठीक है, तो आप यही चीज बिल्डिंग में अगर लागू करें कि जैसे आवासीय भवन हो, हो सकता है, सार्वजनिक भवन हो सकता है, आवासीय भवन जिसमें हम रहते हैं, सार्वजनिक भवन जिसमें हॉस्पिटल वगैरह इस तरह के भवन, औद्योगिक बिल्डिंग हुई, इसमें किसी भी प्रकार की भवन को अगर लंबी अवधि तक क्या करना है, उनकी कार्यकारी स्थिति में रखना है ताकि वो 10 साल 20 साल 50 साल तक कार्य करते रहे बिल्डिंग, इसके लिए अगर हमें रखना है तो समय समय पर भवन की क्या करनी पड़ेगी, देखभाल या फिर मरम्मत करना पड़ेगा। ठीक है, और यही कार्य भवन अनुरक्षण यानी बिल्डिंग मेंटेनेंस के अंतर्गत आता है। तो हम लोग यहां पर क्या करते हैं, मेंटेनेंस करते हैं बिल्डिंग का। धूप, वर्षा, तापक्रम परिवर्तन व अन्य वातावरणीय परिवर्तनों, नमी, दीमक, आग आग व भवन की आयु आयु यानी एजिंग का भवन एवं भवन सामग्री पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, जिससे भवन का डिटोरिएशन होने लगता है। भवन का डिटोरिएशन का मतलब यह है ना कि धीरे धीरे भवन क्या होता है, पुराना होता चला जाता है और अपक्षय यानी डिटोरिएशन होने लगता है। धीरे धीरे टूटना शुरू हो जाएगा, कलर डिफेक्ट हो जाएगा, प्लास्टर उखड़ने लगेंगे, ईंट गिरने लगेगा धीरे धीरे निकलकर, लोना जानते हैं ना, लोना लगने लगता है। अगर सही तरीके से आप बिल्डिंग को मेंटेन नहीं करते हैं तो बिल्डिंग में क्या होने लगता है, अपक्षय यानी डिटोरिएशन होने लगता है। अपक्षय का मतलब है बिल्डिंग के पार्ट धीरे धीरे डीके होने लगते हैं, टूटने लगते हैं, प्लास्टर उखड़ने लगता है, इसको हम लोग बोलते हैं डिटोरिएशन यानी अपक्षय बोलते हैं। ठीक है, तो धूप लगता है, वर्षा होती है तो उस पर वर्षा का प्रभाव पड़ता है, तापक्रम यानी टेम्परेचर चेंज हो रहा है, अचानक ठंडी पड़ने लगी, चार डिग्री टेम्परेचर चला गया, काफी गर्मी पड़ने लगी, ज्यादा अधिक टेम्परेचर हो गया, तो इसकी वजह से भी जो है, इसकी वजह से भी जो है क्या होता है कि परिवर्तन जब भी टेम्परेचर होता है ना तो प्लास्टर वगैरह पर इफेक्ट पड़ता है। ठीक है, नमी वगैरह लगने लगती है, दीमक वगैरह लग जाए, दीमक कहां पर लगेगा, जो बिल्डिंग में दरवाजे खिड़की होंगे उसमें दीमक लग जाता है। ठीक है, इस तरह की चीजें होने लगती हैं। तो बिल्डिंग की आयु क्या होगी, आ, आपको आगे बढ़ाना है, आगे उसकी उम्र बढ़ी रहे, उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, कुछ न कुछ व्यवस्था तो अपनाएंगे, तो जिससे क्या होता है भवन में डिटोरिएशन होने लगता है। अब प्रतिकूल प्रभाव का मतलब यह है कि उसके अनुसार उस पर कोई इफेक्ट नहीं है। ठीक है, मान लीजिए कि अब मौसम परिवर्तन हुआ, अचानक गर्मी बढ़ गई खूब तेजी से, अब गर्मी को नहीं वो झेल पा रहा है बिल्डिंग, तो क्या होगा उसमें जगह जगह पर क्रैक डेवलप हो सकते हैं, ठीक है, इस तरह की चीजें हो सकती हैं। तो यहाँ पर बिल्डिंग में डिटोरिएशन होना शुरू हो जाता है। इससे भवन की सुंदरता, भव्यता, उपयोगिता और टिकाऊपन काफी लंबे समय तक बनाए रखे जा सकता है। अगर आप टाइम टू टाइम मेंटेनेंस करते हैं तो बिल्डिंग का क्या हो सकता है, बिल्डिंग का क्या होगा कि आपकी सुंदरता बनी रहेगी, भव्यता बनी रहेगी और उपयोगिता या टिकाऊपन भी आपका लंबे समय तक बनाए रखा जा सकता है, ठीक है। भवन में अपक्षय के स्रोत, सोर्स ऑफ डिटोरिएशन, किसको प्रॉब्लम है आप बताइए, ठीक है। सर जी एग्जाम कब होगा, कोई डेट बता दीजिए ना। देखिए एग्जाम जो है, क्या एग्जाम जो है आपका थोड़ा सा डाउट है, मान के चलिए नाइन्टी टू नाइन्टी परसेंट मान के चलिए कि एग्जाम जुलाई में होगा, क्योंकि अभी तक आपका ना वो टाइम टेबल नहीं आया है, टाइम टेबल आ जाना चाहिए था, ठीक है, आ जाना चाहिए था, ठीक है। अब अब क्या प्रॉब्लम है विपिन, क्या प्रॉब्लम है जिसके में ऐसा प्रॉब्लम आ रहा हो ना, सीम्स लाइक इंटरनेट कनेक्शन कुछ करके लिख रहा हो, वो लोग वीडियो को बंद करके दोबारा चलाएँ, लेकिन नेट बंद करके चालू कर लें। ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है क्योंकि लोग नेट उतनी अच्छी नहीं है लोगों में, इसलिए दिक्कत होती है, ठीक है। जुलाई में ही होगा, परेशान मत होइए। अब पढ़ने पे ध्यान दीजिए, इतना माहौल अच्छा बना है और टाइम भी निकल जाएगा, आधे घंटे का समय बचा है और आप उसी में बातें कर रहे हो तो नहीं हो पाएगा ना। अब एक दिन टाइम निकलता है इसका, अब इसको टाइम शेड्यूल कर देंगे तो एक घंटा इसको पढ़ाएँगे, एक घंटा प्लम्बिंग पढ़ाएँगे कल से, तो इसलिए पहले शुरुआत कर रहे हैं तो करने दीजिए, पढ़ाने दीजिए, ठीक है। भवन में अपक्षय के स्रोत, source of deterioration, source of deterioration, source of deterioration, ठीक है। भवन अपक्षय के स्रोत, आखिर डिटेरियोरेशन कैसे होता है, अपक्षय कैसे होता है बिल्डिंग में, क्या कारण है, क्या कारण है कि हमारे बिल्डिंग में अपक्षय होने लगता है, अपक्षय के स्रोत क्या हैं, कहां से शुरुआत होती है। तो भवन में अपक्षय के प्रमुख कारण निम्न हैं, देखिए कौन कौन से होते हैं। पहला है नमी, सीलन, धूप, वर्षा आदि। अगर बिल्डिंग में नमी आ जाए, बिल्डिंग में नमी कैसे आएगी, आसपास के क्षेत्र अगर वाटर लॉक्ड है, यानी पानी भरा हुआ है, नहर वगैरह घर के आसपास से जा रही है, तो वहां से नमी आना शुरू हो जाता है। नमी कैसे आता है, कैपिलरी एक्शन के थ्रू, मिट्टी में कैपिलरी एक्शन के थ्रू बिल्डिंग में नमी आना शुरू हो जाती है, ठीक है। सीलन, वही नमी को ही सीलन यहां पर कहते हैं। धूप हुआ, अचानक बहुत अधिक धूप हो रहा है तो भी दरवाजे खिड़कियों में क्या हो सकते हैं, क्रैक डेवलप हो सकते हैं। वर्षा हुई, मॉइस्चर आ जाएगा, बारिश से दरवाजे खिड़की भीगते हैं, उसकी वजह से भी नुकसान होता है। तो इसकी ये सब क्या है आपके, इसकी वजह से अपक्षय होना शुरू हो जाता।
वजह से भी आपका अपक्षय होना शुरू हो जाता है, ठीक है, इसकी वजह से आपका अपक्षय होना शुरू हो जाता है, यानी डिटेरिएशन होना शुरू हो जाता है। प्रयुक्त सामग्री की क्वालिटी उपयुक्त ना होना। अब मान लीजिए कि इंजीनियर हम है, हमने बताया कि आपको एम ट्वेंटी ग्रेड की कंक्रीट यूज करना है और सीमेंट आरसी, सीमेंट एसीसी वाला यूज करिए, आपको कोई बिरला वाइट बिरला लेके चलाया, एमपी बिरला लेके चलाया, अच्छी क्वालिटी का सीमेंट नहीं यूज किया, तो वहां पर भी एक ये सोर्स हो सकता है, एक स्रोत हो सकता है बिल्डिंग के अपक्षय का होने के कारण, यानी कि अच्छी प्रकार की अच्छी क्वालिटी का वहां पर मटेरियल उपयोग नहीं किया गया है, ठीक है। निर्माण तकनीकी सही न होना, मान लीजिए कि जो कंस्ट्रक्शन कर रहा है, ठीक है, जो इंजीनियर है वह सही, उसके पास टेक्नोलॉजी नहीं है। अगर मान लीजिए अच्छी टेक्नोलॉजी आप यूज नहीं कर रहे हो तो उसकी वजह से भी प्रॉब्लम हो सकती है। सही आप टेक्नोलॉजी नहीं यूज कर रहे हैं, यानी सही मशीनरी नहीं यूज कर रहे हैं, इसकी वजह से भी हो सकता है। दीमक व अन्य कीटाणु, मान लीजिए खिड़की दरवाजे हैं उसमें दीमक लगने लगे, कीटाणु लगने लगे, दरवाजे खिड़की में दीमक लग जाएंगे तो पूरा का पूरा वो खराब हो जाएगा, ठीक है। तो इसकी वजह से बिल्डिंग में क्या हो सकती है, यहां पर आपको मेंटेनेंस की जरूरत पड़ जाएगी, ठीक है, अपक्षय होना शुरू हो जाएगा। धातुओं का संक्षारण, कोरोजन, अब जानते ही हैं बिल्डिंग में आपका लोहा तो यूज ही होगा, स्टील तो यूज होगा, चाहे बीम डालिए कॉलम डालिए, वहां पर भी आ, हम लोग स्टील यूज कर रहे हैं, दरवाजे खिड़की बना रहे हैं वहां पर रेलिंग लगा रहे हैं वहां पर, तो अगर हमारा क्या हो रहा है कोरोजन, धातुओं में अगर कोरोजन स्टार्ट हो जाएगा, जंग लगना स्टार्ट हो जाएगा, तो वहां पर भी हमारा अपक्षय होना शुरू हो जाता है। प्रयोग के कारण होने वाले टूट फूट, मान लीजिए अब हम बिल्डिंग यूज करते रहते हैं तो क्या जरूरी है बिल्डिंग वैसी की वैसी बनी रहे? ऐसा नहीं हो सकता है दरवाजा खिड़की खोलते समय झटका लगे, शीशा टूट जाए, ऐसा भी हो सकता है। कोई हाथ में हम वजन चीज लिए हैं, गिरे, टाइल्स टूट जाए, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाती है, टूट फूट हो जाता है। जब हम बिल्डिंग का प्रयोग करते हैं कहीं ना कहीं टूट फूट हो जाता है, ठीक है, तो इसकी वजह से भी हमारा अपक्षय होना शुरू हो जाएगा। किसी वस्तु के टकराने अथवा गिरने से होने वाली टूट फूट, मान लीजिए कोई मेज लेके जा रहा है, अचानक वजन है और रख दिया तुरंत, और रखा तो टाइल्स गया, तो गिर गया, टूट गया, तो इसकी वजह से भी हमारा नुकसान हो सकता है। समय का प्रभाव यानी कि एजिंग, मान लीजिए समय का प्रभाव यानी कि ज्यादा जब किसी भी कोई भी प्रोडक्ट है उसका ज्यादा समय होगा तो ऑटोमेटिक उसमें डीके होना शुरू हो जाता है। जैसे कोई बिल्डिंग है, ज्यादा एज उसकी हो जाएगी तो धीरे धीरे उसकी स्ट्रेंथ पर प्रभाव पड़ेगा, दरवाजे खिड़कियां टूटने शुरू हो जाएंगे, शीशे टूटने शुरू हो जाएंगे, प्लास्टर उखड़ने लगेगा। तो एजिंग के प्रभाव से भी जो है नुकसान होता है, अपक्षय होना शुरू हो जाता है। उसके बाद आगे यहां पर देखेंगे, धूप के कारण भवन की बाह्य परिसज्जा व लेप का रंग बदलने व फीका पड़ने लगता है, जिसके कारण बाहरी सत्रों में समय समय पर स्नोसम और पेंट की आवश्यकता होती है। तो ये सबसे बड़ा है भैया, हर अगर हम देखें सही मायने में ना, तो हर तीन साल पे कम से कम कम से कम हर तीन साल पे आपको किसी भी बिल्डिंग का पुताई रंगाई कराना कर, कराते रहना चाहिए, कम से कम तीन साल। नहीं ठीक है, अगर एक साल पे करा रहे तो अच्छी बात है, लेकिन कम से कम तो तीन साल तो कराइए कराइए, ठीक है। तो इसलिए क्योंकि बाहर का अगर सही तरीके से पेंटिंग नहीं है, सही तरीके से डिजाइनिंग उसमें परिसज्जा नहीं है, कलर बदल रहा है, पेंट छूट जा रहा है, तो इसकी वजह से भी प्रभाव पड़ता है, सीमेंट की प्लास्टर वगैरह उखड़ने लगते हैं, ठीक है। वर्षा के कारण भवन की नींव बैठ सकती है, जिससे भवन में गंभीर दरारें पड़ सकती है, भवन क्षतिग्रस्त भी हो सकता है। तो ज्यादा अधिक अगर बारिश हो जाती है आसपास के क्षेत्रों में, तो उसकी वजह से भी बिल्डिंग की जो फाउंडेशन है वह भी जगह जगह पर बैठ जाएगा। यानी कैसा सेटलमेंट होगा, यानी कि वहां पर अनइक्वल सेटलमेंट हो जाता है। इक्वल सेटलमेंट अगर किसी भी बिल्डिंग में होता है तो कभी भी बिल्डिंग में दरारें नहीं पड़ती हैं, लेकिन अनइक्वल सेटलमेंट हो जाए, यानी अनइक्वल का मतलब एक तरफ का फाउंडेशन सेटल कर जाए, दूसरी तरफ का फाउंडेशन सेटल नहीं कर रहा है, तो वहां पर बिल्डिंग के दीवारों में दरारें पड़ जाती हैं। तो ये सब क्या है, ये सब अपक्षय है। इन सबको हम लोग क्या करते हैं, टाइम टू टाइम दूर करते रहते हैं। और दूर कैसे करेंगे, हम लोग मेंटेनेंस करके ही करते हैं, ठीक है। समय समय पर इनको मेंटेनेंस करते रहते करते रहते हैं। तो ये सब सोर्स हैं, कैसे कैसे हमारे बिल्डिंग में अपक्षय हो रहे हैं। आई बात समझ में? किसी को कोई डाउट? डीके और डिटोरिएशन में डिफरेंस क्या है? डीटे डीटे डीके का मतलब होता है कि समय के साथ, समय के साथ क्या होगा, धीरे धीरे मटेरियल में टूटना शुरू हो जाता है, मटेरियल टूटना शुरू हो जाता है। जैसे कोई गाड़ी उड़ी लीजिए, बाइक लीजिए रहिए आप, या कोई और प्लास्टिक का मटेरियल लीजिए, एकदम एग्जाम्पल समझना हो, कुछ दिन तक या कई सालों तक रख दीजिए, या फिर पानी की टंकी आप रखिए, पानी की टंकी प्लास्टिक वाली 10-20 साल हो जाए, आप ऐसे हाथ से मारेंगे ना तो टूट कर निकल जाएगा, यानी वो डीके होना शुरू हो जाता है, टूटना शुरू हो जाएगा, ठीक है। और ये जो आप डिटेरिएशन की बात कर रहे हैं, डिटेरिएशन क्या है, एक तरह का क्या है, डीके ही होता है, ठीक है। डिटेरिएशन में जैसे ये सारी चीजें हैं, दीमक की वजह से बिल्डिंग में कुछ टूट गया, प्लास्टर उखड़ गया, या ये सारी चीजें क्या है, ये डिटोरिएशन कहलाती हैं, ठीक है। डिटोरिएशन मतलब अपक्षय, डीके का मतलब है कि स्पेशली क्या है, वो एज के साथ वहां पर टूटना शुरू हुआ। दोनों में जमीन आसमान का फर्क, एक मत करिए उसको, ठीक है।
ये क्या हुआ भाई, ममता प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम आपके साथ रहती है। पढ़ाई कर रहे हो आप लोग कि क्या कर रहे हो? ठीक है सर, एग्जाम पंद्रह जून से, अभी क्लियर नहीं है। भैया पढ़ाई करिए, आप लोग मैसेज क्यों देखते रहते हैं, हमको नहीं समझ में आता है। हमको तो नहीं मैसेज दिखता है, आप लोग पढ़ाई करते हो मैसेज चैट ऑन किए हो, पढ़ाई पे ध्यान दिया करिए ना, छोड़िए चैट पर, जिसको जरूरत है वही क्वेश्चन पूछे चैट से, पढ़ाई पे ज्यादा फोकस रखते हो आप लोग। चलिए अब यहां पर देखिए मेंटेनेंस के उद्देश्य, ऑब्जेक्टिव ऑफ मेंटेनेंस, हमारा उद्देश्य क्या है मेंटेनेंस करने का, क्यों हम मेंटेनेंस करते हैं बताइए, क्यों हम मेंटेनेंस करते हैं? चलिए ठीक है, क्यों हम मेंटेनेंस करते हैं, मेंटेनेंस के उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव ऑफ मेंटेनेंस। तो इसमें पहला क्या है, बिल्डिंग को तथा सर्विसेज को अच्छी ऑपरेशन कंडीशन में बनाए रखने के लिए। जो बिल्डिंग है, बिल्डिंग क्या कर रहा है, आपको सर्विस दे रहा है, आपको बिल्डिंग खाना पीना नहीं देता है, प्रोडक्ट नहीं देता है, आपको सर्विस देता है, आप उसका उपयोग करते हो, ठीक है, किसी भी बिल्डिंग का, ठीक है। देखिए जहां से आपको सुविधाएं मिले, आपको सुविधाएं मिलती हैं, उसको हम लोग कहते हैं सर्विस मिलना। जैसे हम आपको क्या दे रहे हैं, हम आपको कोई प्रोडक्शन थोड़ी ना दे रहे हैं, कोई प्रोडक्ट थोड़ी तैयार कर रहे हैं आपको दे रहे हैं खाने के लिए, आपको हम सर्विसेज दे रहे हैं और उस सर्विसेज का पैसा लेते हैं, ठीक है। और इसी तरह से बिल्डिंग आपको क्या देता है, सर्विस देता है, ठीक है। बिल्डिंग क्या देता है, आप उसमें उपयोग कर रहे हो, सर्विस दे रहा है, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, बिल्डिंग को, सर्विसेज को अच्छी ऑपरेशन कंडीशन में बनाए रखने के लिए, ताकि आपको अच्छी सर्विसेज देता रहे, धूप छांव से बचाता रहे, ठीक है। तो इसलिए हम लोग बिल्डिंग को क्या करते हैं, मेंटेनेंस करते हैं। तो पहला उद्देश्य क्या है कि सर्विसेज आपको अच्छी मिलती रहे, इसलिए बिल्डिंग को हमें मेंटेन करना पड़ेगा, ठीक है। दूसरा है उसे ओरिजिनल स्टैंडर्ड पर रिस्टोर करना। मान लीजिए कि अभी आप नई नई जब बिल्डिंग बनाते हैं तो उस समय ओरिजिनल उसकी कंडीशन होती है, ठीक है, लेकिन दो चार साल बाद क्या हो जाता है, थोड़ा थोड़ा उसमें क्या होता है, आ, वो सर्विसेज थोड़ा अच्छी नहीं देती, ठीक है, कहीं दरवाजे खिड़की टूटे हुए रहते हैं, अंदर दरवा-, घर के अंदर धूप आने लगता है, तो उसको फिर से रिस्टोर करना हो, अगर वही ओरिजिनल कंडीशन फिर से रिस्टोर करना हो तो वो आपको क्या करना पड़ेगा, मेंटेनेंस करना पड़ेगा, ठीक है। तीसरा है भवन अभियंत्रण में होने वाले नित नए विकास के अनुरूप भवन की फैसिलिटी में सुधार लाना। ये तो बहुत लोग करते हैं, जैसे अभी हम ही अपने घर पे करवाए हैं, पुराना बिल्डिंग था उसको फिर से मेंटेनेंस करा के और नए तरीके से कर दी। तो आप लोग भी ऐसे करते रहते हैं, देखिए बहुत सारे लोग करते हैं।
कोई दरवाजे खिड़की आमने सामने है तो नया कुछ टेक्नोलॉजी आया तो थोड़ा सा उसको तोड़वा कर फिर से मेंटेनेंस करवा के और फिर नए तरीके से बना लिए, ठीक है। तो जैसा जैसा नई इंजीनियरिंग आती है बिल्डिंग इंजीनियरिंग, तो उस हिसाब से नए कुछ डेवलपमेंट हुए, उसी हिसाब से उसको नई फैसिलिटी में सुधार लाते हैं लोग उसको तोड़वा कर, ठीक है। उसकी यूटिलिटी वैल्यू को बनाए रखने के लिए, देखिए यूटिलिटी वैल्यू का ये मतलब है कि अगर आप कोई बिल्डिंग आपको हम बना के दे दें, आप उसका मेंटेनेंस नहीं कराते हो तो 10 साल बाद अगर उसको आप बेचते हो यूज करने के लिए तो पैसा उसको कम मिलेगा। जैसे आप बाइक खरीद लीजिए, एक बार बाइक खरीद लीजिए, एक को बार सर्विस मत कराइए और खूब यूज करिए धुआंधार। जब आप उसको बेचेंगे तो क्या पैसा मिलेगा? कुछ नहीं मिलेगा। अगर उसको टाइम टू टाइम आप मेंटेनेंस करिए तो उसकी यूटिलिटी वैल्यू बढ़ती जाएगी, मतलब एक तरह से घटेगी नहीं अचानक, यूटिलिटी वैल्यू क्या होगी? बरकरार रहेगी। जब आप उसको बेचोगे तो वैल्यू आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इसलिए यूटिलिटी वैल्यू को बनाए रखने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इसको मेंटेनेंस करते हैं किसी भी बिल्डिंग का। संरचना में होने वाले डिटेरियो डिटेरियोरेशन को रोकना तथा उसकी रफ्तार को धीमा करना। तो मान लीजिए कहीं कहीं पर डिटोरिएशन हो रहा है, प्लास्टर उखड़ रहा है, ईंट धीरे धीरे लोना लग जा रहा है, निकल लोना लगना मतलब समझ रहे हैं ना, ईंट धीरे धीरे ना ऐसे छोटे छोटे जो है डस्ट के रूप में गिरने लगता है निकलकर, उसको लोना बोलता है, लोना लगना। तो ये सारी चीजों को रोकने के लिए हम लोग क्या करते हैं, मेंटेनेंस करते हैं, या इसकी रफ्तार जो है टूटने की वो ज्यादा तेज हो रही तो उसको धीमा करने के लिए। नियमित रूप से योजनाबद्ध मेंटेनेंस प्रोग्राम तथा क्राइसिस मेंटेनेंस को अवॉइड करना, ठीक है। मान लीजिए कि नियमित रूप से उसमें कहीं पर प्रोग्राम वगैरह बना रहे हैं लोग कि बार बार प्रोग्राम बना रहे हैं, यार आज मेंटेनेंस कर दिया जाए, कल मेंटेनेंस कर दिया जाए, तो इन सबको अवॉइड करने के लिए हम लोग टाइम टू टाइम मेंटेनेंस कर देते हैं, भाई चलो मेंटेनेंस कर दो ताकि बार बार प्रोग्राम लोग ना बनाएं, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग मेंटेनेंस करते हैं, ठीक। चलिए आगे यहां पर देखते हैं, बहुविकल्पी प्रश्न नहीं देखेंगे हम लोग, टाइप ऑफ मेंटेनेंस आ जाते हैं, ठीक है। कह रहे हैं उसका स्वाद भी नमकीन, लोना इसीलिए लगता है, वो मॉइस्चर की वजह से लोना लगने लगता है, ठीक है। लोना मेन मॉइस्चर की वजह से लगता है। ज्यादा समय तक अगर किसी भी बिल्डिंग में ईंट वगैरह में मॉइस्चर रहेगा तो लोना लगना स्वाभाविक सी बात है, ठीक है, इसकी वजह से होता है, ठीक है। हाँ, अब ममता तुम्हारी पिटाई हो जाएगी, बता दे रहे हैं। चलिए मेंटेनेंस के प्रकार, टाइप ऑफ मेंटेनेंस, मेंटेनेंस निम्न प्रकार के होंगे, अलग अलग प्रकार के आपको मेंटेनेंस देखने को मिलता है, ठीक है। मेंटेनेंस के प्रकार आइए देखते हैं। मेंटेनेंस के प्रकार में इसमें एक चीज और है, फैक्टर अभी देखना पड़ेगा। पहले तो हम मेंटेनेंस के प्रकार देख लेते हैं, आज इसी पे रोक देंगे ना, क्योंकि आगे अभी और टॉपिक है तो फिर फंस जाएगा जाके, ठीक है। चलिए मेंटेनेंस के प्रकार दो क्लास कर देंगे इसका। मेंटेनेंस के प्रकार, टाइप ऑफ मेंटेनेंस। अब देखिए यहां पर मेंटेनेंस ना कई प्रकार के आपको देखने को मिलेंगे, अलग-अलग तरीके के मेंटेनेंस होते हैं। अब वो सब मेंटेनेंस हमको जैसा जहां पर जरूरत होगा वहां पर हम मेंटेनेंस करेंगे, ठीक है। तो पहला क्या है यहां पर मेंटेनेंस के टाइप ऑफ मेंटेनेंस में, पहला है preventive maintenance. Preventive maintenance, preventive maintenance क्या होता है? प्रिवेंटिव का शब्द का ही मतलब है बचाना। प्रिवेंटिव का मतलब क्या है? बचाना। प्रिवेंटिव मेंटेनेंस यानी प्रिवेंटिव मेंटेनेंस किसी आइटम को फेल होने से पहले किया जाता है, यानी वो बचाता है। प्रिवेंट करना क्या होता है? बचाना। यानी अगर फेल हो रहा है, कहीं पर क्रैक डेवलप हो रहा है, कहीं पर प्लास्टर उखड़ रहा है, उससे पहले ही क्या करेगा वो, उसको बचा लेगा। हम लोग ऐसा मेंटेनेंस करें ताकि फेल होने से पहले क्या हो, उसको बचाया जा सके, ठीक है। तो प्रिवेंटिव मेंटेनेंस किसी आइटम के फेल होने से पहले किया जाता है ताकि उसको स्वीकार मानकों के स्तर से नीचे जाने से बचाया जा सके, ठीक है। उदाहरण के उदाहरण तौर पर बात करें, protective coating, water proofing membrane. जैसे हम पहले से ही वाटर प्रूफिंग मेम्ब्रेन लगा दें ताकि बिल्डिंग में क्या हो, ताकि बिल्डिंग में पानी नमी वगैरह ना आने पाए, यानी कि हम नमी लगने से पहले क्या किए, वाटर प्रूफिंग कर दिए, ठीक है। तो इसका मतलब है कोई आइटम फेल होने से पहले जब भी मेंटेनेंस किया जाता है ताकि आइटम वो फेल ना हो, उसके लिए जो हम मेंटेनेंस पहले ही कर देते हैं उसको हम लोग बोलते हैं प्रिवेंटिव मेंटेनेंस। आपसे इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रिवेंटिव मेंटेनेंस क्या है, करेक्टिव मेंटेनेंस क्या है। ये जेई में भी अभी क्वेश्चन पूछा था, जस्ट जो जेई का पेपर हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा था कि प्रिवेंटिव मेंटेनेंस क्या होता है, ये सारी चीजें पूछता है। करेक्टिव मेंटेनेंस की अगर बात करें, ध्यान से समझते रहिए, करेक्टिव मेंटेनेंस की बात करते हैं। करेक्टिव का मतलब है करेक्शन करना, यानी कि सुधारना। इसका मतलब है कि यहां पर मेंटेनेंस फेल हो चुका होगा तभी तो सुधार रहे हैं। तो करेक्टिव मेंटेनेंस का मतलब है यह तब किया जाता है जब आइटम फेल हो जाता है या उसकी परफॉर्मेंस स्वीकार मानकों स्तर से नीचे चली जाती है, तो उसको हम लोग क्या करते हैं, करेक्टिव मेंटेनेंस वहां पर करते हैं। करेक्ट करेक्ट कोरोजन मेंटेनेंस, संक्षारण अनुरक्षण या क्रैक रिपेयर। यानी कि करेक्टिव का मतलब करेक्ट करना, फेल हुआ तुरंत करेक्ट किए, ऐसा मेंटेनेंस करना जहां पर तुरंत उसको सुधारा जा सके। जैसे क्रैक डेवलप हो जाए हम उसको तुरंत ही क्या करते हैं, ग्राउटिंग करके क्रैक को रिपेयर कर देते हैं। या फिर कहीं पर संक्षारण हो रहा है, कोरोजन लग रहा है, तो वहां पर तुरंत उसको क्या कर रहे हैं, पेंट वगैरह करके तुरंत हम लोग जंग से रोक ले रहे हैं। तो यानी कि करेक्टिव मेंटेनेंस है जो तुरंत उसका क्या किया जाए, इलाज किया जा सके। यानी फेल हुआ तुरंत उसको सही कर दें, corrective maintenance. Planned प्लान्ड मेंटेनेंस क्या होगा? प्लान्ड मेंटेनेंस क्या होगा? यानी कुछ प्लानिंग वाली बात हो रही है। क्यों प्लानिंग वाली बात हो रही है? यानी प्लान्ड मेंटेनेंस का तात्पर्य है उन मेंटेनेंस एक्टिविटीज से है जो कि प्लान्ड या डॉक्यूमेंटेड या शेड्यूल्ड होती हैं। ये पहले से प्लान की गई होती हैं कि आगे हमको 10 दिन बाद मेंटेनेंस करना है, ऐसा कुछ, ठीक है, हर 5 दिन पे मेंटेनेंस करना है, ठीक है। तो प्लान मेंटेनेंस था प्रिवेंटिव मेंटेनेंस मेजरमेंट को मर्ज करना पीपीएम प्लान प्रिवेंटिव मेंटेनेंस कहलाता है। तो यहां पर प्लान मेंटेनेंस और प्रिवेंटिव मेंटेनेंस मेजरमेंट को क्या करते हैं, मर्ज कर देते हैं, ठीक है। तो ये प्लान करके करते हैं कि आगे चार दिन, चार दिन बाद क्या करना है, मेंटेनेंस करना है। इस तरह से प्लान करके जब करते हैं उसको हम लोग प्लान मेंटेनेंस कहेंगे। Front line maintenance, front line maintenance वो एक्टिविटी, देखिए प्लांट वाले में जैसे रंगाई पुताई का काम होता है ना, तो रंगाई पुताई का काम प्लान करके ही किया जाता है, वो फेल होने पे नहीं किया जाता है, वो प्लान होने पर किया, मतलब प्लान कर लेंगे कि हाँ भाई चार दिन बाद हमको पुताई करवाना है, रंगाई करवाना है, इस तरह का मेंटेनेंस हमारा प्लान मेंटेनेंस में आएगा। फ्रंट लाइन मेंटेनेंस क्या होगा, यानी कि ये वह एक्टिविटीज आती हैं जहां जो तब की जाती हैं जब कोई भवन यूज किया जा रहा है, जैसे पेंटिंग और डेकोरेटिंग। तो ये फ्रंट लाइन है, यानी अचानक से सामने जो हम लोग मेंटेनेंस कर दें, जैसे हम लोग पेंटिंग वगैरह दरवाजे खिड़की पेंट कर दिए, कुछ डेकोरेटिव वाला काम कर दिए, इस तरह का जो मेंटेनेंस है वह फ्रंट लाइन, यानी कि जब बिल्डिंग यूज हो रहा होता है उसी समय हम लोग फ्रंट लाइन यानी आगे बढ़ चढ़कर तुरंत उसका मेंटेनेंस कर देते हैं। प्रोटेक्टिव मेंटेनेंस क्या है? प्रोटेक्टिव मेंटेनेंस के अंतर्गत उन तथ्यों की पहचान की जाती है जो फेल्योर का कारण बन सकते हैं। तो ये ढूंढा जाता है कि यार हो सकता है कि इसकी वजह से कुछ कहीं पर क्रैक डेवलप हो, ज, हो, हो जाए, तो इसकी वजह से वो पहले से ही उसको हम लोग क्या करते हैं, प्रोटेक्टिव मेंटेनेंस कर देते हैं। मान लीजिए कि कहीं पर हो सकता है नमी वगैरह आने के चांसेस हो, आसपास कोई नहर वगैरह नया जा रहा हो और नहर जा रहा है नया अभी, और हम समझ सकते हैं हो सकता है इसकी वजह से हमारी बिल्डिंग में सीलन आ सकता है, तो हम पहले ही उसकी व्यवस्था कर देते हैं, तो अब प्रोटेक्टिव मेंटेनेंस में कहा जाएगा। प्रिवेंटिव में नहीं, प्रिवेंटिव में तो वो फेल होने से पहले हो रहा है, लेकिन यहां पर पहले से क्या है, पहचान करके कि फेल्योर इसकी वजह से हो सकता है, ये कारण हो सकता है, उसको रोकने के लिए हम लोग प्रोटेक्टिव मेंटेनेंस कर सकते हैं। शेड्यूल मेंटेनेंस, समय से पूर्व की जाने वाली मेंटेनेंस गतिविधियां शेड्यूल मेंटेनेंस कहलाती हैं। समय समय से पहले अगर आप मेंटेनेंस कर दे रहे हैं, टाइम टू टाइम रंगाई पुताई कार्य कर दे रहे हैं, टाइम टू टाइम फर्श वगैरह की सफाई कर दे रहे हैं, इस तरह के मेंटेनेंस क्या कहलाएंगे, शेड्यूल मेंटेनेंस में कहलाते हैं। ठीक है, तो आई बात समझ में, इतने हमारे मेंटेनेंस हैं। ठीक है, चलिए आई बात समझ में? अब किसको यहाँ पर डाउट है बता दीजिए, किसको किसमें डाउट है वो बता दीजिए, क्योंकि यहीं तक टॉपिक आज ये रहेगा, इसके आगे हम लोग कल टॉपिक देखेंगे। किसको डाउट है? अरे पचास पैसा चालीस पैसा लगता है प्रिंट करवाने में। राजेंद्र प्रताप बोलिए, बोलिए राजेंद्र प्रताप। करेक्टिव में हाँ कह सकते हो रेमेडियल मेंटेनेंस, क्योंकि रेमेडियल का मतलब होता है उसका उपाय करना, ठीक है। तो अब वो फेल हुआ तुरंत ही उसका कुछ कुछ उपाय करके हम लोग मेंटेनेंस कर देते हैं, तो कह सकते हैं हम लोग रेमेडियल मेंटेनेंस, सही चीज जी। मनोज बताइए, मनोज बोलिए।
नमस्कार
हाँ,
सर। सर प्रिवेंटिव मेंटेनेंस क्या होता है सर?
प्रेडिक्टिव मेंटेनेंस इसमें नहीं है। प्रिडिक्टिव का मतलब है कि हम लोग एक अनुमान लगा लेते हैं कि प्रिडिक्ट कर लेते हैं, अनुमान लगा लेते हैं कि यहाँ पर ये फेल्योर हो सकता है, तो पहले ही उसका मेंटेनेंस कर देते हैं हम लोग, ठीक है, वो प्रेडिक्टिव मेंटेनेंस कहलाएगा। एक तरह से प्रेडिक्टिव मेंटेनेंस में हम लोग कह सकते हैं कि प्रोटेक्टिव मेंटेनेंस, ठीक है, प्रेडिक्टिव मेंटेनेंस हम लोग प्रोटेक्टिव मेंटेनेंस भी कह सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हम पहले से प्रिडिक्ट कर लेते हैं कि यहाँ पर ये चीज फेल हो सकता है, ठीक है, तो उसको हम पहले से मेंटेन कर लेंगे।
सर इसका पीडीएफ मिल जाएगा सब्जेक्ट से आप पढ़ा रहे हैं।
ये, ये पीडीएफ एप्लीकेशन पर जाइएगा, कंटेंट में आरएमबी के नाम से फोल्डर है, वहाँ पर ये आरएमबी एक से छह चैप्टर के नाम से लिखा हुआ है, तीस पेज का है, इसको प्रिंट करा लीजिए सभी लोग, ठीक है। ये अपलोड है और ये एडिटेड है, आपको इसमें कुछ नहीं करना है, हम ऑलरेडी जो उसका टॉपिक है वही हम एडिट करके इसमें दे रखे हैं, आपको परेशान नहीं होना है, ठीक है। सभी लोग प्रिंट करा लीजिए इसको और बुक खरीदने की जरूरत नहीं है, इसी से पढ़िएगा, एग्जाम में इसी से आएगा। हाँ शुभम बोलिए।
सर प्रिवेंटिव
प्रिवेंटिव मेंटेनेंस, शेड्यूल मेंटेनेंस तो ये शेड्यूल कर देंगे, टाइम टू टाइम अपना होता रहेगा। प्रिवेंटिव में क्या होता है कि जैसे कहीं पर हमको आ, मतलब उसके पहले कर ले रहे हैं, मान लीजिए फेल हो सकता है, उसके पहले कर लेंगे प्रिवेंटिव वाले में। लेकिन शेड्यूल में क्या है ना, जरूरी नहीं है कि आ, फेल हो जाए, ठीक है, ये समय से पूर्व की जाने वाली मेंटेनेंस यानी टाइम टू टाइम पहले कर ले। हो सकता है इसमें पहले भी फेल हो जाए, हो सकता है कुछ चीजें फेल हुई हो तब मेंटेनेंस हो रहा हो, ठीक है। ऐसा जरूरी नहीं है कि समय से पहले, भाई समय से पहले मान लीजिए आज पांच तारीख को करना है, दस तारीख को करना है, ग्यारह तारीख, पंद्रह को करना है, तो डेट ये शेड्यूल्ड कर दिया जाता है, ठीक है। अब वो टाइम टू टाइम हो सकता है टाइम से पहले कुछ फेल भी हो जाए, लेकिन वो स्पेशली है कि कोई चीज फेल होने से पहले कर लो, ठीक है, पता चल जाता है, ऐसी बात नहीं है कि फेल होने वाला है। तो वो दोनों चीजें में अंतर है, शेड्यूल में टाइम टू टाइम हो रहा है, ठीक, वहाँ पर टाइम टू टाइम नहीं, जब ज़रूरत है, लग रहा है कि ये क्रैक हो सकता है दीवार यहाँ पे, तो पहले से आप सेटलमेंट हो रहा है अगर फाउंडेशन में तो उसकी व्यवस्था कर लो, तो वो है आपका प्रिवेंटिव, पहले से कर लिए। चलिए ठीक है, सबका सबका पूरा है भाई ये। हाँ मैम को दिखा दीजिए, अरे फेसबुक पे जुड़े हो तो देखे ही होगे। हम्म चलिए अजय कुमार बोलिए।
सर मेंटेनेंस तो उसके लिए किया जाता है ना मतलब कि घर की सुंदरता बनी रहे।
हाँ वही चीज, सुंदरता बनी रहे उसकी अच्छा खासा, और कहीं पर क्रैक डेवलप हो।
स्ट्रेंथ में थोड़ी वो पड़ता है इफेक्ट कोई।
कैसे?
इसकी स्ट्रेंथ में थोड़ी कोई फर्क पड़ता है मतलब इतना।
हाँ ये स्ट्रेंथ पर नहीं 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 नहीं, स्ट्रेंथ पर इसकी मेंटेनेंस का मतलब यहाँ पर यह है कि स्ट्रेंथ भी थोड़ा बहुत इसमें रहेगा, ऐसी बात नहीं है। यहाँ पर उसके क्रैक रिपेयर हो रहा है, क्या हो रहा है क्रैक रिपेयर, वहाँ पर स्ट्रेंथ पर भी प्रभाव पड़ता है, ठीक है।
ये
चलिए तो यहाँ तक ही रखिए टॉपिक, ठीक है, बाकी इसके आगे कल देखेंगे, ठीक। फेसबुक से जुड़ जाइए, देखेंगे ब्रजेश कुमार डालेंगे आ जाएगा, BK Education डालेंगे तब पर भी आ जाएगा हमारा फोटो वगैरह डायरेक्ट। चलिए नो सर नहीं देखे मैम, अभी यहाँ आई ही नहीं है तो कहाँ से देखेंगे आप लोग। चलिए आएँगी तो दिखा देंगे, <laughs> ठीक। चलिए ठीक है, आइए अब कल इसके आगे देखेंगे, कल प्लम्बिंग भी चला देंगे, ठीक है, डीएसएस तो चलेगा ही और ये रिपेयर सब ये भी चल जाएगा, तो आज रिपेयर चल गया, ठीक। चलिए ओके, और एग्जाम जहाँ तक है जुलाई में ही होगा, अभी हम एक दो दिन समय दीजिए, एकदम कंफर्म न्यूज बता देंगे आपको, ठीक, एक दिन का समय। अपलोड पीडीएफ आज भी ने पक्का, आज हंड्रेड परसेंट बन गया है पीडीएफ, ठीक। ड्राइंग शुरुआत हो जाएगी परसों उरसों से, कल पर, पर कल तो नहीं परसों उरसों देखते हैं डीएसएस कंप्लीट करके।
चलिए, तो ये हो गया था आपका, ठीक है। अब हम लोग फैक्टर अफेक्टिंग मेंटेनेंस, कौन कौन से फैक्टर हैं जो मेंटेनेंस को प्रभावित करेंगे, कौन कौन से फैक्टर हैं जो मेंटेनेंस को प्रभावित करेंगे, उनको जरा देखते हैं। इसी चैप्टर में है ये मेंटेनेंस को प्रभावित करने वाले कारक, मेंटेनेंस को प्रभावित करने वाले कारक, फैक्टर अफेक्टिंग मेंटेनेंस। आखिर मेंटेनेंस को कौन कौन से फैक्टर हैं जो प्रभावित करेंगे? ऐसे कई कारक हैं जो मेंटेनेंस हेतु लिए जाने वाले निर्णयों को प्रभावित करते हैं तथा किसी भी भवन को, भवन की मेंटेनेंस हेतु इन कारकों पर ध्यान देने की आवश्यकता है। ठीक है, जैसे कास्ट क्या है? कास्ट यानी लागत। कास्ट क्या है? लागत। कास्ट या लागत की अगर बात करें, ठीक है, लागत की बात करें, ये लागत कैसे प्रभावित करेगा मेंटेनेंस को, ठीक है। अरे भैया विनय बना रहा हूं, थोड़ा सा बना के मैं रखा नहीं हूं पहले से, नहीं तो मैं दे देता, मुझे कोई वो नहीं, मैं बना ही रहा हूं, मैं रखा हूं, आज ही मैं सेकेंड ईयर का कुछ बनाने लगा, एक एक आध सब्जेक्ट आपका भी उठा लेता हूं, चलिए ठीक है, आ, वो भी शुरुआत कर दूंगा, बना के मैं दूंगा, पूरा विश्वास रखिए मेरे ऊपर, मैं जरूर दूंगा, आप लोग का मोस्ट इंपॉर्टेंट और एकदम इफेक्टिव रहेगा, ठीक है, मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं, आज उस पर काम होगा। चलिए कास्ट की अगर बात करें, लागत की बात करें, दिखाई दे रहा है ना? नहीं दिखाई दे रहा है क्या? ठीक है, ठीक दिख नहीं रहा है। अरे सही बात है, हलवा नहीं है, समय उसको बनाने में जानते हो क्या करते हैं, आपको सही बताएं कैसे बनता है मोस्ट इंपॉर्टेंट। पहले तो क्वेश्चन पेपर उठाते हैं पिछले दस साल का, और हर चैप्टर वाइज पेज लेते हैं, व्हाइट पेज, उस क्वेश्चन लिखते हैं हर चैप्टर वाइज, एक एक पेज पे एक एक चैप्टर का सारे क्वेश्चन लिख डालते हैं। उसके बाद फिर बैठकर एनालिसिस करते हैं कि इसमें कौन से क्वेश्चंस किस हिसाब से आए हैं, क्या आ सकते हैं, अब वो सारा एनालिसिस करके फिर एक फाइनल बनाते हैं। आप सोचिए कि पिछले दस साल का क्वेश्चन पेपर हम पूरा उतारते हैं, उसके बाद फिर उस पर एनालिसिस। तो इस तरह हर सब्जेक्ट का बनाए हैं, पिछले साल बनाए थे और इस साल भी बना रहे हैं, तो ऐसे नहीं बन जाता, थोड़ा समय लगता है, लेकिन बनेगा, अच्छा बनेगा, वो आपका इफेक्टिव भी होगा, हम ये पूरा विश्वास रख करते हैं। चलिए आइए अब यहां पर देखते हैं कास्ट यानी लागत। कास्ट यानी लागत, तो लागत कैसे प्रभावित होगा मेंटेनेंस, लागत की वजह से। देखिए अगर किसी संरचना के मेंटेनेंस पर लगने वाला धन, मान लीजिए किसी बिल्डिंग का मेंटेनेंस करना हो और उस पर जो भी लागत लगनी हो, ठीक है, तो लगने वाला कास्ट प्रत्यक्ष या प्रत्यक्ष उस भवन पर किए जाने वाले मेंटेनेंस को निर्धारित करते हैं। विभिन्न मेंटेनेंस पदार्थों पर तकनीकों का चयन इस बात पर निर्भर करता है कि आप भवन के अनुरक्षण में कितना धन व्यय करना चाहते हैं, ठीक है।
देखिए, मान लीजिए उस पर बिल्डिंग पर कोई हमारा धन खर्चा हो रहा है तो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष कह सकते हो। यहाँ पर अप्रत्यक्ष करिए। अप्रत्यक्ष का मतलब है कि डायरेक्टली उस बिल्डिंग में लग जाए या फिर इनडायरेक्टली भी लग सकता है। डायरेक्टली या इनडायरेक्टली दोनों तरीकों से उसमें हमारा क्या हो सकता है, धन लग सकता है। ठीक है, तो जो यहाँ पर मेंटेनेंस के लिए जो खर्च निर्धारित किया गया है, अब आप पैसा ज्यादा व्यय करना चाहते हैं या कम व्यय करना चाहते हैं? अगर आप पैसा कम खर्चा करना चाहते हैं मेंटेनेंस में तो मेंटेनेंस उतना अच्छा नहीं होगा, यानी प्रभावित हो जाएगा। और अगर आप ज्यादा पैसा खर्च करना चाहते हैं मेंटेनेंस में तो मेंटेनेंस अच्छा होगा। ठीक है, फिजिकल रिसोर्सेस की उपलब्धता यानी कि अवेलेबिलिटी ऑफ फिजिकल रिसोर्सेस। आखिर फिजिकल रिसोर्सेस कौन-कौन से हो सकते हैं? देखिए, फिजिकल रिसोर्सेस की बात कर करते हैं तो यहां पर मटेरियल यानी सामग्री आएगी, जो फिजिकल रिसोर्सेस यानी कि जब भी हम मेंटेनेंस करेंगे उसमें हमें मटेरियल की आवश्यकता पड़ेगी, कुछ कंपोनेंट सेवाएं सर्विसेज की आवश्यकता हो सकती पड़ सकती हैं, उपकरण कुछ इक्विपमेंट की आवश्यकता पड़ सकती है आदि आते हैं। अतः मेंटेनेंस की योजना बनाने से पहले उपरोक्त कारकों पर ध्यान देने की आवश्यकता है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि फिजिकल रिसोर्सेस वहां पर उपलब्ध है या नहीं है। मान लीजिए किसी शीशा टूटा है, अब उसमें शीशा लगाना है तो आपके पास शीशा है या नहीं है? अगर नहीं है तो फिर आप कैसे मेंटेनेंस कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे ना, तो शीशा मंगवाना पड़ेगा, यानी कि आपके पास शीशा उपलब्ध होना चाहिए। ठीक है, इस तरह से कोई भी इक्विपमेंट है वह भी उपलब्ध होना चाहिए। ठीक है, अगर नहीं है तो आप मेंटेनेंस अच्छी तरीके से नहीं कर सकेंगे। तो फिजिकल रिसोर्सेज की उपलब्धता होनी चाहिए, नहीं तो आप मेंटेनेंस नहीं कर सकते, वो प्रभावित हो जाएगा। तो ये सब फैक्टर ही है ना, उसको अफेक्ट कर रहे हैं मेंटेनेंस को। भवन की आयु, एजिंग ऑफ बिल्डिंग, भवन की आयु क्या अफेक्ट डालेगी, बिल्डिंग की आयु क्या अफेक्ट डालेगी। ठीक है, क्वालिटी तो है यार बढ़ी हुई, क्यों और लोग को कोई दिक्कत है? क्वालिटी तो यार मैं दे रहा हूं, अब कितनी क्वालिटी इसमें चाहिए, या तो आपका डाटा सही नहीं होगा। क्या नो सर, सही है तो दिख तो रहा है सही। चलिए समझते भी रहिए आप लोग। नोट्स प्रिंट नहीं करवाएं क्या इसका? प्रिंट नहीं करवाए क्या नोट्स? मैं कितनी बार कहूं आप लोग को कि इसको प्रिंट करवा लीजिए या तो किताबें खरीद लीजिए और उसको सामने रखिए, जो बोल रहा हूं उस पर अंडरलाइन करते जाइए, समझते जाइए, काम खत्म। ये थ्योरी है, लिख के चले आएंगे, नंबर अच्छा पाएंगे, ये गारंटी मेरी है। चलिए, एजिंग एज ऑफ बिल्डिंग, भवन की आयु। आखिर भवन की आयु कैसे प्रभावित करेगी? चूंकि किसी भवन या संरचना का निर्माण विभिन्न पदार्थों या घटकों को जो है लिंक करके किया जाता है तथा समय के साथ साथ इनकी एजिंग होने लगती है। ठीक है, जैसे मान लीजिए कि तमाम तरीके के मटेरियल हैं, अब आपने यूज कर लिया किसी स्ट्रक्चर में, अब उनकी एज बढ़ती चली जा रही है, ज्यादा दिन एज होगा ना तो कुछ ऐसे मटेरियल जो होंगे उनकी एज जैसे ही बढ़ेगी वो टूटना शुरू हो जाएँगे। जरूरी नहीं है कि सभी मटेरियल एक ही साथ डिके हों, ये जो कोई जरूरी नहीं है। हो सकता है कुछ मटेरियल दो ही तीन साल में खराब होने लगे, कुछ मटेरियल दस साल तक उसमें काम कर रहे, अच्छे प्रकार से काम करे। तो ये समय के साथ साथ क्या है, एजिंग होने लगती है, यानी कि टूटना फूटना उसमें शुरू हो जाता है, टूट फूट भी होने लगती है। अतः भवन निर्माण के समय से ही उसकी मेंटेनेंस की योजना बना लेनी चाहिए जिससे बिल्डिंग की आयु को बढ़ाया जा सके। अगर बिल्डिंग की आयु बढ़ानी है तो आपको यह पता भी होगा ना कि भाई इसमें प्लास्टिक यूज किया गया तो प्लास्टिक तीन साल तक इसमें काम अच्छा करेगा। तो आप टाइम टू टाइम शेड्यूल बना दीजिए कि हर तीन साल पे ये ये चीजें चेंज हो जानी चाहिए, मेंटेन हो जानी चाहिए। ठीक है, नहीं तो क्या होगा, उसकी एज नहीं बढ़ेगी, घटेगी फिर एज। क्लियर। सामाजिक स्थितियाँ यानी सोशल कंसिडरेशन। अच्छा, इससे क्या लेना देना भाई, सामाजिक कंसिडरेशन, ये सामाजिक जो हमारी स्थितियाँ हैं यानी सोशल कंसिडरेशन क्या है। किसी भी भवन का अनुरक्षण यानी मेंटेनेंस में सामाजिक स्थितियों का भी ध्यान रखा जाना चाहिए। अच्छा, इससे क्या है, देखिए, अनुरक्षण कार्य इस प्रकार संपादित किया जाना चाहिए कि जिसमें सामाजिक रूप से किसी के लिए असुविधापूर्ण स्थिति उत्पन्न ना हो। ये सबसे अहम बात है। देखिए, कुछ लोग मेंटेनेंस करते हैं ना तो आसपास के लोगों को ध्यान ही नहीं देते हैं, इग्नोर कर देते हैं। पता चला आप मेंटेनेंस कर रहे हो, आप पूरा धूले धूल उड़ा कर रखे हो, भाई आप क्या करोगे, मेंटेनेंस करोगे तो उसको स्क्रैपिंग करवाओगे, तोड़ोगे तमाम चीजें, फिर ठीक तब रिपेयर करवाओगे, उसको मेंटेनेंस करवाओगे, तो शोरगुल भी होगा आसपास के क्षेत्र में, धूल वगैरह भी उड़ेगा आसपास के क्षेत्र में, तो इससे लोग प्रभावित हो जाते हैं। जब लोग प्रभावित होंगे तो आपका काम भी प्रभावित होगा, यानी मेंटेनेंस भी प्रभावित हो सकता है, फिर वो लोग ऑब्जेक्शन करेंगे। आई बात समझ में? तो ये सोशल कंसिडरेशन भी यहाँ पर अहम हो जाता है, फैक्टर अफेक्ट कर सकता है। ठीक है, भविष्य के लिए प्रयोग, फ्यूचर यूज। अनुरक्षण हेतु यह भी ध्यान देना आवश्यक है कि भवन को कितने समय तक यूज किया जाता है तथा निकट भविष्य में कुछ बदलाव की संभावना तो नहीं है। उस उपरोक्त में ध्यान में रखकर मेंटेनेंस कार्यों को प्लान में करना चाहिए। अब पता चला कि ये बिल्डिंग आगे दस साल तक बस यूज करना है और आप मेंटेनेंस ऐसा कर दिए कि 20 साल तक चलेगा, तो क्या मतलब है इतना पैसा लगाकर मेंटेनेंस करना। आप मेंटेनेंस उसी हिसाब से करिए, उतने दस ही साल चले जितना साल रहना है। ठीक है, तो मेंटेनेंस आपको उसी हिसाब से करना है जैसा भविष्य फ्यूचर में यूज करना है।
उसके बाद अर्जेंसी, अर्जेंसी में क्या है जरा देखिए, किसी मेंटेनेंस की प्लानिंग में अर्जेंसी एक महत्वपूर्ण कारण है, कारक है। किसी टास्क को अर्जेंटली किए जाने की आवश्यकता कई कारणों से हो सकती है, जैसे अत्यधिक असुविधापूर्ण स्थिति, फिर तुरंत मेंटेनेंस के अभाव में उस सर्विस या पदार्थ पूर्णतः अनसर्विसेबल होने की संभावना आदि। वास्तव में अर्जेंसी एक रिलेटिव टर्म है जो वस्तु स्थिति पर निर्भर करता है। किसी रिपेयर को तुरंत कुछ घंटों या कुछ दिनों में रिपेयर करना आवश्यक होता है। मान लीजिए अचानक क्या हो कि छत में कहीं दरारें पड़ जाएं और बारिश हो रही हो तो पानी चूने लगता है ना, नीचे गिरने लगता है, तो ये क्या है, अर्जेंसी आ जाती है। तो इस सिचुएशन में आपको क्या है, तुरंत मेंटेनेंस करना होगा। अगर नहीं मेंटेनेंस कर पा रहे हैं तो फिर मेंटेनेंस फैक्टर अफेक्ट हो जाएगा ना। तो अर्जेंसी इमरजेंसी में भी हमारा जो है मेंटेनेंस प्रभावित होता है। ठीक है, तो फटाफट अगर कर लेते तो ठीक है, नहीं तो फिर वो दिक्कत करता है। ठीक है, क्योंकि उसके बिना हम अगर नहीं करेंगे तो वो यूज नहीं कर पाओगे, बिल्डिंग अनसर्विसेबल हो जाएगा, यानी कोई यूज नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो ये हमारी क्या होती है, फैक्टर अफेक्टिंग थी। ठीक, तो यहां पर ये हमारा खत्म हो जाता है। क्लियर, यहां पर ये खत्म हो जाता है चैप्टर नंबर फर्स्ट। क्लियर है, आइए चैप्टर नंबर सेकंड देखते हैं।